आज की ये वीडियो ट्वेल्थ क्लास के उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो 2023 में बोर्ड की परीक्षा में बैठने वाले हैं, ट्वेल्थ क्लास की बोर्ड परीक्षा में फिजिक्स का पेपर देने वाले हैं। क्योंकि आज की इस वीडियो में आपका फिजिक्स में 20 से यानी 25 से 30 या 30 से 35 अंक क्लियर होने वाले हैं एक ही वीडियो से। इस वीडियो में क्या खास है, इस वीडियो में आज आपको एक sample paper यानी कि एक model paper दिया जा रहा है। जिस बच्चे ने ये model paper पूरी तरह से क्लियर कर लिया तो उसके 20 से 25 या 25 से 30 या 30 से 35 अंक क्लियर हो जाएंगे। यानी औसतन हम बात करें तो 30 नंबर के लगभग आपके क्लियर हो जाएंगे। 70 नंबर का यदि पेपर आता है तो उसमें से 25 से 30 नंबर एक ही वीडियो से क्लियर होने वाले हैं। क्योंकि आज का जो, जो पेपर है वो हमारे हाथों से डिजाइन किया हुआ है। यदि इस पेपर को आप कर लोगे तो निश्चित रूप से आपके 25 से 30 नंबर क्लियर हो जाएंगे। क्या है इसमें खास, इसमें यानी कि वो सब क्वेश्चन दिए गए हैं। आप पुराने कोई भी पेपर ले लीजिए जो बोर्ड परीक्षा में आया हुआ है, स्पेशली मैं यूपी बोर्ड की बात कर रहा हूं, पिछले 5 से 10 सालों में कोई भी पेपर फिजिक्स का उठाना और हमारे इस model paper से मिलाना तो उसमें कितने नंबर का फंसेगा आप स्वयं ही देख लोगे। तो इसलिए ये पेपर आपके लिए बहुत ही ज्यादा खास हो जाता है। ये फिजिक्स का पेपर रहेगा, model paper, और 2023 की बोर्ड परीक्षा में सेम टू सेम ऐसा ही पेपर आएगा, बस क्वेश्चन थोड़े बहुत इधर से उधर बदल जाएंगे और काफी ज्यादा क्वेश्चन तो इसी तरीके के आएंगे और न्यूमेरिकल तो इसी तरीके के इसी रूप में बेस्ड रहेंगे, राइट। तो ये सारी चीजें आपको अच्छे से कर लेना है। और ये नु-, ये जो sample paper है इसका भी मैं सॉल्यूशन भी आपको कराऊंगा। तो पहले ये sample paper देखते हैं कि sample paper में ऐसा क्या है खास, फिर इसका sample paper, और इसी तरीके के मैं 4 sample paper दूंगा, यानी एक ये 3 और दूंगा। यदि 4 sample paper आपने कर लिए तो आपके 70 में से 70 नंबर बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। तो बिल्कुल भी मतलब नो डाउट आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, इन्हीं चीजों को पढ़ते रहो जो मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ, राइट। तो ये फिजिक्स का sample paper हम स्टार्ट करते हैं। ये देखिएगा इसमें क्या क्या क्वेश्चन है, इन क्वेश्चनों को सभी को सॉल्व कर लेना। और हाँ, जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो अभी इसमें जो बहुविकल्पीय प्रश्न आ रहे हैं तो उनका तो कमेंट करके आंसर बताना कि आपका क्या क्या आंसर है, और इसको आप ईमानदारी से सॉल्व करना और बताना कितना आप सॉल्व कर पा रहे हो, कितने नंबर का इसको सॉल्व कर पा रहे हो। यदि इस sample paper को आपको पूरा कर लेना है तो आपके 20 से 25 नंबर, और इसी तरीके के चार कर लिए आपका 70 में 70 नंबर निश्चित रूप से आएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। हम बात कर रहे हैं sample paper की, यानी कि model paper. हूबहू ऐसा ही पेपर आएगा बोर्ड परीक्षा 2023 में, तो सभी लोग इस पेपर को जरूर सॉल्व कर लें, क्योंकि इस पेपर से आपके कम से कम 20 नंबर से ज़्यादा, 20 से 25 नंबर का, यानी 70 नंबर का पेपर होगा फिजिक्स का, तो 20 से 25 नंबर से, और बल्कि मैं कहूँगा 30 नंबर तक का इसमें से फंसेगा, इसलिए इसको बहुत अच्छे से कर लेना। इसी तरीके के मैं 4-5 पेपर दूंगा, 4 पेपर दूंगा, मात्र 4 पेपर में आपका 70 में से 70 नंबर पूरा फंसेगा, 100% देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं, समझते हैं इस पेपर में क्या क्या खास है। इसमें देखिएगा, सबसे पहले पहला क्वेश्चन बहुविकल्प दिया होगा, इस तरीके का आएंगे, पहले बहुविकल्प प्रश्न दे रखे होंगे। आठ कूलाम ऋण आवेश में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या बताओ, ये आपको बताने हैं, चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको सॉल्व करके ये आपको कमेंट भी करना है। बाकी मैं सॉल्व कराऊंगा, इस, इस पूरे पेपर को भी मैं सॉल्व कराऊंगा, पहले आप देख लीजिएगा इसको। फिर विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है ये आपको बताना है, चार ऑप्शन है, इसमें से आपको बताना है। फिर एल बट्टे आर का विमीय सूत्र आपको बताना है, एल बट्टे आर, एल क्या है यहाँ पर, एल आपका याद है प्रेरकत्व होता था एल, और आर क्या है प्रतिरोध, ठीक है, और सी क्या होता है धारिता, धारिता। तो यहाँ पे एल क्या है प्रेरकत्व, प्रेरकत्व की विमा बट्टे प्रतिरोध की विमा, सूत्र को सॉल्व करेंगे तो ये कौन सी विमा बैठेगी, ये चार ऑप्शन है, जो भी आपको उत्तर अच्छा लगे वो आप कमेंट करना है, ठीक है। अगला माइनस पांच डी मतलब माइनस पांच डायोप्टर और प्लस तीन डायोप्टर क्षमता के दो लेंस संपर्क में रखे हैं, संयुक्त लेंस की फोकस दूरी बताओ। तो जो लेंस की जो क्षमता होती है उसका मात्रक होता है डायोप्टर, तो ये आपको क्वेश्चन है, आपको सॉल्व करना है। आगे देखिएगा अगला जो क्वेश्चन है क्या कह रहा है कि अर्धचालकों में वैद्युत चालन होता है, यानी अर्धचालकों में वैद्युत धारा का चालन किसके द्वारा होता है, कोटरों से या कोटरों व इलेक्ट्रॉनों से या इलेक्ट्रॉनों से या ना तो कोटर ना ही इलेक्ट्रॉन से। तो ये आपको बताना है कौन सा सही आंसर है। अगला प्रश्न आपको, अगला प्रश्न है निम्न कण एक ही वेग से गतिमान है तो अधिकतम डी ब्रोगली तरंगदैर्ध्य किसकी होगी, यानी कि ये आपको बताना है कि इलेक्ट्रॉन की डी ब्रोगली तरंग अधिक होगी या प्रोटॉन की होगी, यानी इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और अल्फा कण में किसकी डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य अधिकतम होंगी, ये आपको बताना है, राइट। चलिए आगे देखिएगा, अब प्रश्न आ जाता है बा, ये भी एक एक नंबर के प्रश्न रहेंगे, छह प्रश्न दे रखे हैं, छह के छह करने हैं, सभी प्रश्नों को हल करो। इसी तरीके से आपको बनेगा, बिल्कुल हूबहू ऐसा ही पेपर आएगा, क्वेश्चन बदल सकता है, पैटर्न यही रहेगा, 2023 में ऐसा ही पेपर आएगा। पहले एक नंबर में क्वेश्चन, धारा मापी को वोल्ट मीटर में बदलने के लिए इसकी संरचना में क्या परिवर्तन करना होता है या क्या परिवर्तन करना चाहिए, ये आपको बताना है एक नंबर में। दूसरा, नति कोण क्या है, चुंबकीय ध्रुवों पर इसका मान क्या होता है, नति कोण की परिभाषा बताओ और चुंबकीय ध्रुवों पर नति कोण कितना होता है ये आपको बताना है। अगला, किरचॉफ का धारा एवं वोल्टता का नियम लिखिए, किरचॉफ के धारा का नियम और वोल्टता का नियम लिखना है, ठीक है। अगला, प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन में देहली आवृत्ति और कार्यफलन से क्या तात्पर्य है ये बताइए आप, ठीक है। ये पेपर आपने कर लिया तो ये समझ लीजिए 25 से 30 नंबर आपके क्लियर हो जाएंगे। ये चीज निश्चित रूप से याद रखना है, इसीलिए इसको पूरे पेपर को सॉल्व करना है और कमेंट करके जरूर बताना है कि आप कितना पेपर इसको सॉल्व कर पाओगे।
अगला क्वेश्चन, अल्फा कण विकिरण का सचिन संक्षिप्त वर्णन दीजिए। अल्फा कण विकिरण एक ग्यारहवीं क्लास की केमिस्ट्री में भी था, इसलिए इसको, और ये आपकी फिजिक्स में भी है ट्वेल्थ क्लास की में। समस्थानिक समभारिक, ये भी ग्यारहवीं क्लास की फिजिक्स और केमिस्ट्री में था, और ये आपका ट्वेल्थ क्लास की फिजिक्स में भी है। तो इन दोनों क्वेश्चनों को बहुत अच्छे से आपको आते होंगे, इसलिए इनको कर लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, इसमें भी सभी प्रश्नों को सॉल्व करना है। इसमें चार प्रश्न दे रखे होंगे, ये दो दो नंबर के प्रश्न हैं। क्या है, पहला न्यूमेरिकल दिया है कि E बराबर इतना और S बराबर इतना, तो इसका वैद्युत फ्लक्स कितना होगा, वैद्युत फ्लक्स आपसे पूछा है। अगला जो प्रश्न है देखिएगा, अन्योन्य प्रेरण से क्या है, अन्योन्य प्रेरण क्या है, अन्योन्य प्रेरण गुणांक की परिभाषा सूत्र व मात्रक लिखिए। अन्योन्य प्रेरण का सूत्र लिखिए, मात्रक लिखिए, विमीय सूत्र लिखिए। इस तरीके से प्रश्न है, आपको करना है। युग्म उत्पादन और युग्म विनाश को परिभाषित कीजिए। नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन में क्या अंतर है, ये भी आपको बताना है। ये पेपर इस तरह से डिजाइन किया गया है कि आपके 30 नंबर तो इसमें डेफिनेटली क्लियर हो जाएंगे, राइट। देखिए अगला देखिएगा, चार प्रश्न दे रखे होंगे, उसमें से इस तरीके से है कि और या एंड गेट या नॉट गेट की बूलियंस व्यंजक प्रतीक व सत्यता सारणी लिखिए, यानी कोई भी या तो और गेट लिख दो या एंड गेट लिख दो या नॉट गेट लिख दीजिए। यानी कि एक पेपर ऐसा है, ये हमारे हाथों से बनाया गया, डिजाइन किया है, इसमें सारी चीजें। पेपर में केवल एक क्वेश्चन आएगा, मैंने यहाँ पर तीनों लिख दिए हैं ताकि आपको तीनों रिवाइज कर सको। एन ए एन डी गेट का बूलियन व्यंजक प्रतीक व सत्यता सारणी लिखिए, यानी या तो ये क्वेश्चन करना है या ये, ये क्वेश्चन करना है, इसमें अथवा करके मिलेगा जो आपको एक क्वेश्चन छोड़ देना है, राइट। चलिएगा अब देखिए, इसमें भी सभी प्रश्नों को सॉल्व करना है। ये पांच प्रश्न आपको करने हैं, तीन तीन नंबर का प्रश्न रहेगा। क्या है तीन तीन नंबर का प्रश्न देखिए, इसमें डेरिवेशन होंगे। अनुगमन वेग क्या है, अनुगमन वेग के आधार पर ओम के नियम की, ओम के नियम का व्यंजक प्राप्त कीजिए। ये अनुगमन वेग के आधार पर आपको ओम के नियम का सत्यापन करना है, ओम के नियम का व्यंजक प्राप्त करना है। चलिए अगला जो प्रश्न है आपका, एम्पियर का परिपथीय नियम लिखिए, इसकी सहायता से धारावाही परिनालिका के अंदर उसकी अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र के सूत्र की स्थापना कीजिए। एम्पियर का परिपथीय नियम लिखना है और एम्पियर के परिपथीय नियम का प्रयोग करते हुए चुंबकीय क्षेत्र के लिए सूत्र की स्थापना करनी है एक परिनालिका के अक्ष पर। याद रखना, परिनालिका के केंद्र पर अलग होता है, परिनालिका के अक्ष पर अलग रहता है। एक और इसमें प्रश्न है, किसी 10 की पावर 5 टेस्ला के एक समान चुंबकीय क्षेत्र में 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा का एक इलेक्ट्रॉन वृत्ताकार मार्ग पर गतिमान है। वृत्ताकार मार्ग की त्रिज्या आपको बतानी है, न्यूमेरिकल्स है, न्यूमेरिकल आपको सॉल्व करना है, ये बताना है आपको, ठीक है। बहुत ही प्यारा प्यारा न्यूमेरिकल है और न्यूमेरिकल्स की सीरीज हमने 100 अंक की बताई थी, वो आपको एक साथ भी मैं आपको दे दूंगा। अगला प्रश्न, वैद्युत चुंबकीय तरंगें क्या होती हैं, इनके प्रमुख गुणों का उल्लेख कीजिए। यानी वैद्युत चुंबकीय तरंगें आपको बतानी है क्या है, इनके गुण भी लिखने हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन, गॉस की प्रमेय लिखिए तथा इसे सिद्ध कीजिए। गॉस की प्रमेय लिखनी है और इसको सिद्ध भी करना है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, देखिएगा इसमें भी सभी प्रश्नों को हल करना है, राइट। और ये पांच पांच नंबर के प्रश्न रहेंगे। क्या क्या है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता को परिभाषित कीजिए। सीधे तार का रेखीय आवेश घनत्व इतना है और तार में दो सेंटीमीटर दूर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है। यह न्यूमेरिकल भी दे रखा है और परिभाषा भी आपको दे रखी है। अगला, पानी तथा कांच के अपवर्तनांक इतने हैं, कांच से पानी में, पानी पर आपतित प्रकाश किरण के क्रांतिक कोण का मान ज्ञात कीजिए। ये जो प्रश्न है शायद तीन तीन नंबर के हैं, ये तीन तीन नंबर के हैं, पांच प्रश्न होंगे तीन तीन नंबर के, तो ये पंद्रह अंक के हैं पांच प्रश्न, ठीक है, तीन तीन अंक के। चलिए अगला, यंग के द्विक रेखा छिद्र के प्रयोग की सहायता से फ्रिंज की चौड़ाई के लिए सूत्र स्थापित कीजिए। बहुत ही प्यारा डेरिवेशन है, ये आपको करना है। अगला प्रश्न, व्हीटस्टोन सेतु का सचित्र वर्णन आपको करना है, पूरा आपको बताना है। अगला, समांतर प्लेट संधारित्र क्या है, इसकी संरचना का, इसकी धारिता का व्यंजक आपको प्राप्त करना है, राइट। चलिएगा अगला, इसी में अथवा करके दे रखा है, या तो ये कर लो या ये वाला, लंबित कुंडली धारा मापी का सचित्र वर्णन कीजिए, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए घंड ये आ गया, इसमें आपके पांच पांच नंबर के चार प्रश्न दे रखे हैं, चार प्रश्न आपको करने होंगे, ठीक है। वैद्युत द्विध्रुव क्या है, एक समान वैद्युत क्षेत्र में वैद्युत द्विध्रुव को घुमाने में किए गए कार्य का व्यंजक प्राप्त करो, और साथ में एक न्यूमेरिकल भी दे रखा है कि दस की पावर पाँच। सीधे सीधे बात है, जब पाँच नंबर का सवाल आएगा तो पाँच नंबर जैसा ही आएगा, उसमें सारी चीज़ें आपसे पूछ लेगा। एक परिभाषा भी दे दी है, एक व्यंजक भी देता, साथ में एक न्यूमेरिकल भी दे दे रहा है, ठीक है। और इसमें से और एक ये सवाल है, परस्पर संपर्क में रखे दो पतले लेंसों के संयोजन की फोकस दूरी के लिए सूत्र स्थापित कीजिए, और 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी का अवतल लेंस 10 सेंटीमीटर की फोकस दूरी के उत्तल लेंस के संपर्क में रखा है, इसकी संयुक्त फोकस दूरी ज्ञात कीजिए। यानी कि ये जो आपका ये दोनों क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन करना है, दोनों अथवा में दे रखे हैं। इसमें एक तीसरा क्वेश्चन भी अथवा में है, प्रिज्म के पदार्थ के प्रवर्तनांक के लिए सूत्र स्थापित कीजिए। ये आपको, ये तो मैंने एक्स्ट्रा में लिख दिया है क्वेश्चन, इसमें से केवल एक क्वेश्चन करना होगा आपको। क्या करना होगा, इसमें से केवल एक क्वेश्चन करना होगा, दोनों में से कोई भी एक। चलिएगा आगे देखिएगा, एक सातवां प्रश्न भी ऐसा ही है, इसमें से भी एक क्वेश्चन करना होगा। प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन क्या है, इसके नियमों की उल्लेख कीजिए और डी ब्रॉगली तरंगदैर्ध्य के लिए सूत्र स्थापित कीजिए। यानी प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन के नियमों की व्याख्या करनी है, प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन क्या है और डी ब्रॉगली तरंगदैर्ध्य के लिए व्यंजक प्राप्त करना है। यानी ये पांच नंबर का सवाल है, या तो ये वाला कर लीजिए या इसकी जगह पे ये वाला कि ट्रांसफार्मर का सचित्र वर्णन कीजिए। ट्रांसफार्मर की प्राथमिक व द्वितीयक कुंडली में फेरों की संख्या 1100 और 110 है, सप्लाई वोल्टेज 220 वोल्ट है, द्वितीयक कुंडली की प्रतिबाधा इतनी है तो प्राथमिक कुंडली में धारा बतानी है, यानी ये न्यूमेरिकल्स आपको दे रखा है। आठवां प्रश्न, इसमें भी दो प्रश्न दे रखे हैं, इनमें से एक करना है। या तो अपवाह वेग तथा धारा घनत्व में संबंध स्थापित कीजिए, एक तार में मुक्त इलेक्ट्रॉन इतने हैं और ये अपवाह वेग इतना, धारा घनत्व ज्ञात कीजिए। या तो ये वाला कर लीजिए एक प्रश्न, या आपका ये अथवा वाला कर लीजिएगा। क्या है, एक गोलीय पृष्ठ पर प्रकाश के अपवर्तन का सूत्र इतना स्थापित करना है आपको। दोनों में से कोई भी एक प्रश्न आपको करना है। चलिएगा, अब नौवां प्रश्न है, ये भी पांच अंक का प्रश्न है कि पीएन संधि डायोड को पूर्ण तरंग दृष्टकारी के रूप में कैसे प्रयुक्त किया जाता है, परिपथ बनाकर क्रियाविधि समझाइए। या तो ये वाला प्रश्न करना है आपको, या अथवा में ये दे रखा है आपको पीएनपी या एनपीएन ट्रांजिस्टर की रचना व क्रियाविधि सचित्र वर्णन करना है। यानी कि या तो पीएनपी, पीएनपी ट्रांजिस्टर कर दो या आप एनपीएन, एनपीएन कोई भी एक करना है, एनपीएन कर दीजिए या पीएनपी कर दीजिए, कोई भी एक ट्रांजिस्टर के बारे में आपको सचित्र वर्णन करना है, उसकी रचना भी लिखनी है, रचना करनी है, क्रियाविधि करना है और चित्र भी बनाना है, तो सचित्र वर्णन करना है। आई होप कि आपको ये जो पेपर आपने कर लिया तो ये समझ लीजिए 25 से 30 अंक बोर्ड परीक्षा में आपको ज्यों को त्यों मिलेंगे, बिल्कुल भी आपका यहाँ से 25 से 30 अंक बाहर नहीं जाएंगे, 25-30 अंक। और इसी तरीके के आपने मेरे द्वारा दिए गए मात्र 4 पेपर कर लिए तो आपका 70 में से 70 नंबर पूरे क्लियर हो जाएंगे, बिल्कुल भी एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो इस पेपर को ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व करना, इसको मैं भी सॉल्व कराऊंगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ठीक है। और दूसरा sample paper हम जरूर आपको प्रोवाइड करेंगे, इस पे मात्र हम 1000 लाइक्स का टारगेट रखते हैं, 1000 लाइक्स आपके हो जाएंगे तो हम आपका दूसरा sample paper विद सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कर देंगे। इसका सॉल्यूशन हम जल्दी ही प्रोवाइड करेंगे। और आपको 70 में से 70 नंबर चाहिए तो डेफिनेटली आप इस, इस जैसे 4 पेपरों को कर लीजिएगा। पुराने कोई भी पेपर उठा के देख लीजिए, कोई भी मॉडल के पेपर को उठा के देख लीजिए, उसमें आपको पता चल जाएगा इसमें से कितना मिला। कोई भी पेपर पिछले 10 सालों में से कोई भी एक पेपर लेके देख लीजिएगा। बाकी आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। राइट।